आज के वचन का जो शीर्षक है, आप सुनकर हैरान हो जाएंगे, आपको बहुत मजा आएगा। क्या विपत्तियों में परमेश्वर के प्रेम को आप समझते हैं? क्या विपत्तियों में परमेश्वर के प्रेम को आप समझते हैं? आपको एक सच बात बताऊं, मसीह के जीवन में विपत्ति कभी नहीं आती। आप खुश नहीं हुए? मसीहों के जीवन में विपत्ति कभी नहीं आती, मसीहों के जीवन में आजमाइश आती है, विपत्ति नहीं आती। आप उसे विपत्ति समझते हैं, आप समझते हैं विपत्ति, वो आजमाइश है, विपत्ति नहीं है। कौन आजमा रहा है आपको? परमेश्वर। आमीन। क्या परमेश्वर आपको इस स्वभाव में लेके जाएगा स्वर्ग में? हालेलुया। कलीसिया क्यों रची है? ताकि परमेश्वर आपके स्वभाव को, आपके स्वभाव को, आपके अंदरूनी मनुष्यत्व को बदले। इसलिए तो उसने अपनी आत्मा दी है। Praise the Lord. इसलिए मसीहों के जीवन में विपत्ति नहीं आती है, आजमाइश आती है। हालेलुया। और जिस दिन आप परमेश्वर के प्रेम को समझ लेंगे मेरी बहन, आप उन सारी आजमाइशों से ऊपर उठ जाएंगे। आमीन। जिस तरह एक बच्चा अगर अपने पिता की योजनाओं को, पिता की डांट को समझ लेगा तो वो दुखी नहीं होगा। आमीन। जिस दिन बच्चा समझ लेगा कि मेरा पिता मेरे लिए अच्छा ही करेगा, अगर वो किसी चीज के लिए मना कर रहा है तो जरूर इसमें कोई भलाई होगी। जिस दिन ये बच्चा समझ लेगा उस दिन कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। हालेलुया। क्योंकि आप अपनी बुद्धि का उपयोग करते हैं, आप परमेश्वर को नहीं समझते, आप अपनी बुद्धि का उपयोग करते हैं, आप अपनी बुद्धि के अनुसार चलना चाहते हैं। आप सोचते हैं जो मैं सोच रहा हूं वो सही है, जो मैं सोच रहा हूं वो सही है। डॉक्टर बिली ग्राहम ने बहुत अच्छी बात कही थी। उन्होंने कहा कि अगर मान लीजिए एक इंसान को कुछ चीज प्रोड्यूस करने के लिए परमेश्वर इजाजत दे दे, एक इंसान को कोई भी चीज, तो क्या प्रोड्यूस करेगा वो? मान लीजिए उसने एक चींटी को प्रोड्यूस किया, चींटी का उसने प्रोडक्शन किया, जन्म दिया उसको। अब चींटी जा रही है और इंसान देख रहा है चींटी जा रही है और सामने दलदल है, सामने आग का कुआं है, इंसान देख रहा है। तो क्या करेगा इंसान? उसके सामने हाथ रखेगा तो चींटी उसके हाथ में चढ़कर फिर चली जाएगी आगे।
उसको इधर खिसकाएगा लेकिन फिर चली जाएगी। तो उसको समझाने के लिए क्या करना पड़ेगा? खूब चींटी बनना पड़ेगा। आमीन। और खुद चींटी बनकर उसको बताना पड़ेगा कि आगे आग का कुआं है। आमीन। यही तो यीशु मसीह ने किया, यही तो परमेश्वर ने किया कि वो स्वर्ग से मनुष्य के रूप में धरती पर आया और हमको बताने के लिए कि रास्ता कौन सा है, हमें किस तरफ जाना चाहिए, हमें क्या करना चाहिए। मैं सच कह रहा हूं, परमेश्वर ने हमारे लिए हर पल एक आशीष का दरवाजा खोला हुआ है। हर पल। हम दुखी क्यों होते हैं? क्योंकि हम अपनी बुद्धि के अनुसार काम करते हैं। Hallelujah, praise the Lord. तो परमेश्वर आपको आजमाइशों में देखना चाहता है कि आप कैसे जीवन जीते हैं। हालेलुया। आज हम एलिया की बात करेंगे। एलिया जो कि एक बहुत अच्छा नबी था, पहला, पहला राजा सत्रह, अगर हम एक दो तीन पढ़ेंगे आप, first king seventeen, praise the Lord, first king seventeen. एलिया जो कि जिसके माँ बाप के बारे में नहीं पता, जिसका नहीं पता कि साहब उसका आगे पीछे क्या है। हालेलुया। लेकिन राजा आहाब के समय में, जो कि राजा आहाब बहुत ही शैतानी आदमी था और उसने बहुत परमेश्वर के विरुद्ध को काम करता था, और उसके सामने एलिया, तिशबी एलिया वो उत-, प्रकट होता है और वो बोलता है परमेश्वर का वचन। Praise the Lord, hallelujah. अब देखिए, वो चुना हुआ दास है, वो परमेश्वर का चुना हुआ है, भविष्यवक्ता है एलिया, जिसने आग के द्वारा परमेश्वर को बताया, परमेश्वर को बताया कि परमेश्वर कौन है। आग के द्वारा जो इजरायलियों के सामने, आहाब के सामने, बाल देवताओं के जो पुजारी थे उनके सामने, अशेरा के द-, जो पुजारी थे उनके सामने परमेश्वर आग के समान उतरा, आग के नाई उतरा और बताया कि मैं कौन हूं। Hallelujah, praise the Lord. तो यहां पर जो तिशबी, अ, एलिया है वो राजा आहाब के सामने प्रकट होता है और क्या कहता है, बोलिए बेटा,
एक से पढ़ो।
एक से।
तिशबी एलिय्याह जो गिलाद के परिस्थियों में से था, उसने आहाब से कहा, इज़राइल का परमेश्वर यहोवा जिसके सम्मुख मैं उपस्थित रहता हूँ, उसके जीवन की शपथ, इन वर्षों में मेरे बिना कहे न तो मेंह बरसेगा और न ओस पड़ेगी।
हाँ, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। इतना राजा आहाब ने परमेश्वर के विरुद्ध काम किया, कि परमेश्वर को एलिया को भेजना पड़ा। हालेलुया। एलिया ने आकर कहा कि जब तक मैं ना चाहूं, प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया, तब तक साढ़े तीन साल तक वर्षा नहीं होगी। दूसरा पढ़ो बेटा।
तब यहोवा का ये वचन उसके पास पहुंचा, यहाँ से चलकर पूर्व की ओर जा और करीत नामक नाले में जो यरदन के पूर्व में है छिप जा।
हाँ हाँ हाँ, आमीन। अब सोचिए, आप एक बार परमेश्वर ने एलिया को भेजा राजा आपके दरबार में। दरबार लगा हुआ है, सैनिक हैं, सेनापति हैं, पूरा उनका दरबार है, और वहां पर अकेला एलिया खड़ा होता है और ऐलान करता है कि जब तक मैं नहीं चाहूंगा साढ़े तीन साल तक यहां पर बारिश नहीं होगी। और दूसरा ही वचन में परमेश्वर क्या कहता है कि तू करीत नाले के पास जा और छिप जा। Praise the Lord, hallelujah. देखिए ये परमेश्वर का तरीका है। और उसने क्या कहा कि करीत नाले का पानी पीना। अगर हम हिस्ट्री देखेंगे, इतिहास देखेंगे, तो परमेश्वर ने इजरायलियों को पत्थर से पानी पिलाया है, आकाश से रोटी बरसाई है। हालेलुया। और यहां पर वो बोलता है एलिया को कि तू करीत नाले के पास जाकर छिप जा और वहां का पानी पीना। कभी आप नाले के पास से गुजरे हैं? आप आप खड़े नहीं हो सकते, बेहोश हो जाएंगे। और Bible कहती है, परमेश्वर कहता है तो वहीं जाके रहे। क्यों रहे? क्या चाहता है परमेश्वर? परमेश्वर आपके द्वारा काम करना चाहता है, लेकिन परमेश्वर नहीं चाहता है कि आप में घमंड आए। तिशबी एलिया ने कहा, मैं जब तक नहीं कहूंगा तब तक बारिश नहीं होगी। हालेलुया। इस मैं को हमें अपने अंदर से निकालना है। हमारे किसी भी काम में मैं नहीं होना चाहिए। क्यों परमेश्वर ने कहा कि जा करीत नाले पर जा और नाले का पानी पी। अगला पढ़ो, तीसरा।
इसी नाले का पानी तू पिया कर, और मैंने कौवों को आज्ञा दी है कि वे तुझे वहां खिलाए।
Hallelujah, praise the Lord. <clears throat> चौथे में पढ़ेंगे आप तो उसने पानी भी पिया और कौवे ने उनको खिलाया भी। प्रेज़ द लॉर्ड। यानी कि वो कुड़कुड़ाया नहीं। आज हम जो चीज मांगते हैं और हमें परमेश्वर से नहीं मिलती, हम कुड़कुड़ाने लगते हैं। क्या परमेश्वर, मैंने गोरी लड़की मांगी थी तूने काली दे दी। क्या परमेश्वर, क्या दी तूने? हालेलुया। मांगा क्या मैंने, दिया तूने क्या, दिखाया क्या, दिया क्या तूने। वो कुड़कुड़ाया नहीं, क्योंकि वो परमेश्वर के प्रेम को जानता था।
हम अपने जीवन में अगर परमेश्वर के प्रेम को देखना शुरू कर देंगे, अपनी हर स्थिति में परमेश्वर कहता है तू फलवंत होगा। कितने फलवंत होना चाहते हैं? हालेलुया। यूहन्ना पंद्रह का पांच पढ़िए आप। तू फलवंत होगा, तू फल लाएगा। Praise the Lord, hallelujah. देखिए क्या कहता है पंद्रह का पांच,
मैं दाखलता हूँ,
मैं दाखलता हूं।
तुम डालियाँ हो।
हाँ
जो मुझ में बना रहता है और मैं उसमें, वो बहुत फल फलता है।
हाँ, जो मुझ में बना रहता है। Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. हम कैसे बने रहेंगे किसी में? किसी में बने रहने के लिए सबसे जरूरी चीज क्या है? हमको उसके अनुसार चलना पड़ेगा। हालेलुया। अगर मुझे आपके संग बनना है तो मुझे आपके अनुसार चलना पड़ेगा। हालेलुया। मुझे उस दाखलता के संग रहना है और दाखलता के, के द्वारा जो मुझे फल मिल रहा है उस फल को अपने जीवन में लेना है। हालेलुया। तू बना रहेगा तो फल लाएगा। हम लोग चर्च आते हैं, वचन सुनते हैं और चर्च में आकर हमने देखा है कि हर भाई हर बहन तकरीबन हर कोई दीन हो जाता है, नम्र हो जाता है चर्च में। प्रेज़ द लॉर्ड। कैसे हैं आप? अच्छे हैं बहन? Praise the Lord. बहुत हम नम्र हो जाते हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि हम सिर्फ कलीसिया में ही नम्र हैं, बाहर निकलते ही हमारी दीनता खत्म हो जाती है। बाहर निकलते ही हम कहते देखा मैंने तो प्रेज द लॉर्ड बोला, उसने परमेश्वर देखेगा उसे। तो क्या है, आपकी दीनता बनी नहीं रही। वो क्या कहता है, आपका फल लाएंगे जब बने रहेंगे। आमीन। आप दीनता में बने रहेंगे, आप नम्रता में बने रहेंगे तो परमेश्वर का अभिषेक आपके जीवन में काम करेगा ही करेगा। आप अपना अभिषेक खुद खो रहे हैं क्योंकि आप बने नहीं हैं। वचन कहता है बने रहिए, इसलिए घमंड आपके अंदर ना आए। एलिया को क्यों करीत नाले के पास जाने के लिए परमेश्वर ने कहा कि कहीं वो घमंड उसके अंदर ना आ जाए कि मैंने कहा है कि साढ़े तीन साल तक बारिश नहीं होगी, मैंने कहा है। हालेलुया। आज हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर के आशीर्वाद से, चर्च के बाद बहुत लोगों को चंगाई मिलती है। हालेलुया। लेकिन मेरी आंखों के ऊपर चश्मा है। कोई पूछ सकता है पास्टर आप अपने लिए चंगाई क्यों नहीं मांगते?
क्यों नहीं मांगते, क्यों नहीं करते? क्योंकि मैं कुछ नहीं कर रहा हूं, करने वाला कौन है? परमेश्वर हमें एहसास दिलाना चाहता है। परमेश्वर अपने हर अभिषेक के द्वारा हमें एहसास दिलाता है कि तुम कुछ नहीं हो। यह एहसास हमेशा आपके अंदर रहना चाहिए। आप उस अनुग्रह के सिंहासन के सामने रोज आए, हालेलुया, तब आप अनुग्रह का आशीष पाएंगे। जब आप रोज कहेंगे कि मैं कुछ भी नहीं हूं। देखिए परमेश्वर बात करता है। हेलो, अगर आप परमेश्वर के संग जुड़े हुए हैं तो परमेश्वर आपसे बात करता है। कितने विश्वास करते हैं? अगर आप पूरी तरीके से जुड़े हुए हैं, मैं धन्यवाद देता हूं कि परमेश्वर मुझसे बात करता है और मैं बहुत आशीषित हूं। मैं जो ये मिनिस्ट्री चला रहा हूं ना, मैं सच कह रहा हूं, ना मैं Bible स्कूल गया हूं, ना मुझे किसी मिनिस्ट्री का कोई भी एक्सपीरियंस है। मुझे जो पवित्र आत्मा कहता है मैं वही करता हूं, वही करता हूं और कुछ नहीं करता हूं। Hallelujah, praise the Lord. तो सबसे बड़ी बात है कि जिस दिन आप उसमें एक हो जाएंगे, आप उसकी आवाज सुनना शुरू कर देंगे। और जब तक आप उसकी आवाज नहीं सुनेंगे तो परमेश्वर किसी के द्वारा आपसे बात करेगा। जब तक आप उससे आवा, आपकी आवाज नहीं सुन रहे हैं ना, जब तक आप उसकी आवाज नहीं सुन रहे हैं, परमेश्वर किसी ना किसी के द्वारा आपसे बात करेगा। अब आप अगर मसीह हैं और आप सच्चे मसीह और विश्वासी हैं तो आपको अपने कान हमेशा खोल के रखने हैं, खोल के रखने हैं कि क्या मैं गलत हूं। एक बच्ची आके कहती है कि आंटी आप गलत हैं, खोल के रखिए। ए, ये बच्ची है, ये कौन है, ये कौन कहने वाली हो गई? नो, परमेश्वर बच्चों के द्वारा भी बात करता है। हालेलुया। याद है बिलाम के बारे में? बिलाम को किसने बताया कि तू गलत है? गधी ने। बिलाम को किसने बताया? गधी ने। उसकी गधी ने बताया कि परमेश्वर सामने खड़ा है, उसका दूत। हालेलुया। परमेश्वर आपको प्यार करता है, इसलिए वो किसी ना किसी के द्वारा आपको बता रहा है कि बच्चे तू गलत है, अपने आप को ठीक कर ले। अब ये आपके पास बुद्धि होनी चाहिए कि हाँ यार मैं गलत हूं, okay sorry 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 sorry, परमेश्वर मुझे माफ करिए। इमीडिएट घुटने पे आइए। मुझे परमेश्वर को नहीं खोना है। मेरी एक आदत अगर मुझे परमेश्वर से दूर कर दे तो मुझे नहीं चाहिए वो आदत।
मुझे नहीं चाहिए ऐसा स्वभाव जो मुझे परमेश्वर से दूर कर दे। नहीं चाहिए मुझे ऐसा शौक। Praise the Lord. मुझे डाली की तरह प्रभु के साथ बने रहना है, तभी मैं फल लाऊंगा। अगर आप बने नहीं हैं तो आप फल नहीं ला सकते। Bible कहती है, वचन कहता है कि मैं दाखलता हूं, तू डाली, अगर तू मुझ में बना रहेगा तो ही तू फल लाएगा। आमीन। याद करिए, आप फल चाहते हैं और परमेश्वर फल देना चाहता है। परमेश्वर दाखलता क्यों है? क्योंकि आपको फलवंत करने के लिए। हेलो, परमेश्वर दाखलता क्यों है? परमेश्वर क्यों कहता है मुझे जुड़िए? परमेश्वर, Bible क्यों कहती है कि हम परमेश्वर के, हम यीशु के अंग हैं? ये कलीसिया क्या है? उसकी देह है, यीशु मसीह सर है और हम क्या हैं? उसके अंग हैं। लेकिन अगर हम अंग ईमानदारी से रहेंगे, अगर हमें परमेश्वर ने हाथ बनाया है तो हमें हाथ का काम ईमानदारी से करना है। अगर हमें मुंह बनाया है तो हमें मुंह का काम ईमानदारी से करना है। Praise the Lord. आप अपने अपने कामों को ईमानदारी से करिए, आप बने रहेंगे। और जिस दिन आप बने रहेंगे, आपको सिर्फ यह देखना है कि मैं बना रहूं, मुझे प्रभु में बने रहना है, मुझे दीनता, और सबसे बने रहने का स्वभाव सबसे पहला क्या है? दीन होना। दीन होना। शैतान आपको भड़कड़ाएगा, शैतान आपके अंदर क्रोध लेकर आएगा, शैतान आपको क्या कह रहा है, यार ये कौन है कहने वाला यार, यही तो है। धन्य है जो नम्र हैं, क्योंकि वो पृथ्वी के अधिकारी हैं। परमेश्वर ने किसी अमीर को धन्य नहीं कहा, गाड़ी वाले को धन्य नहीं कहा, किसको धन्य कहा? जो मन का दीन है, जो नम्र है। Praise the Lord. क्योंकि वो पृथ्वी का अधिकारी होगा। आप जब तक पृथ्वी पर हैं, क्या आप नहीं चाहते कि आप पृथ्वी के अधिकारी रहें? हालेलुया। हम पृथ्वी पे अधिकारी कैसे रहेंगे? जब हमारे अंदर नम्रता का आशीष होगा। नम्रता क्या है? हालेलुया। पास्टर ने कहा कि तुम गलत हो और आपने मान लिया, हाँ पास्टर ठीक कह रहे हैं। वचन कहता है कि तुम गलत हो, आपने मान लिया। आपके पड़ोसी ने कहा कि मैडम आप सही नहीं है, आपने नहीं माना। ये कौन होता है? नम्रता का मतलब क्या है? कि आपका पड़ोसी भी कहे, हो सकता है आपकी जमादार नहीं कहे जाकर यस, स्वभाव क्या है? मेरा स्वभाव कभी भी चेंज ना हो। स्वभाव का मतलब क्या है? अगर मेरा आज स्वभाव ये है, दूसरा स्वभाव ये है, दूसरे पल का स्वभाव ये है, तो मैं स्थिर नहीं हूं। मैं कभी भी आजमाइश में आ जाऊंगा। Praise the Lord. परमेश्वर क्या चाहता है कि आपकी स्थिरता आपके साथ रहे। इसलिए जो घमंड है वो आपको विचलित करता है, घमंड आपको विचलित करता है। इसलिए उसने कहा करीत के नाले पे जा और वहां का पानी पी। हालेलुया। इतना बड़ा भविष्यवक्ता जो आकाश के झरोके बंद कर सकता है, जो साढ़े तीन साल तक जिसके कहने पर पानी नहीं बरसेगा, वो करीत नाले में जाकर नाले का पानी पी रहा है, पानी निर्मल हो गया। आमीन। क्यों? कब निर्मल हुआ? कब निर्मल हुआ? जब वो विश्वास के संग पीने के लिए गया। आमीन। आपके जीवन में वचन कब काम करता है? जब आप वचन को पूरी ईमानदारी के संग ग्रहण करते हैं। जब तक आप ग्रहण नहीं करेंगे वो काम नहीं करेगा। हालेलुया। मेरे वचन को, मेरे कहे को अगर आपने उकसाते कि नहीं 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 पास्टर ऐसा नहीं हो सकता, तो कैसे काम करेगा? नहीं काम करेगा, नहीं काम करेगा। हालेलुया। आप सुनने की क्षमता रखें और सुनकर ग्रहण करने की क्षमता रखें, चाहे किसी की बात हो। अगर ये आप, जैसे अमितेश ने बताया आपको कि अगर आप जो आपके आसपास हैं उनसे अगर प्यार नहीं करेंगे, अगर उनकी आप नहीं सुनेंगे, तो आप परमेश्वर की भी नहीं सुन सकते। Hallelujah, praise the Lord. मुझे याद आता है वो जमाना जब, मैं सच बता रहा हूं, मैं अपने पापा को देखता था, पापा के बड़े भाई को देखता था। फिफ्टी और सिक्सटीज में ये जमाना था, मैं उतना पुराना नहीं हूं, मतलब देखता था, सुनता था मैं। फिफ्टी और सिक्सटीज में एक ज़माना था कि माँ बाप जो कहते थे, थे बच्चे उफ नहीं करते थे। ओके ओके है, पहले वो ज़माना था कि जो बच्चों माँ बाप ने बोल दिया बच्चों। उसके बाद एक ज़माना आया बहस करने का कि पापा माँ बाप ने कुछ कहा और बच्चे बहस करते हैं, नहीं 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 मामी ये ठीक नहीं है, पापा ये ठीक नहीं है, नहीं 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 ये आप गलत कह रहे हैं। आज ज़माना आ गया है कि इमीडिएट मना कर देना, नहीं आप गलत कर रहे हैं, ये नहीं होगा ये होगा। चेंज हो गया आज ज़माना। आप समझे कि नहीं? चेंज हो गया।
हालेलुया। आज पुराने जमाने में उम्र ज्यादा होती थी, मां अगर अपने बच्चे को, जिसके बच्चे हैं उनके सामने डांटती थी तो कुछ नहीं बोलता था, ओके मां ठीक है, और तब वो आशीष पाता था, आशीष पाता था। आप क्या समझते हैं मां बाप की डांट में क्या है? आशीष। Praise the Lord. परमेश्वर आपके स्वभाव को बनाना चाहता है, और शैतान जो है आज का, आज के जो बच्चों में गलत स्पिरिट आ गई है रिवोल्ट करने की, मना करने की। नो, समझे बिना समझे ही मना कर देते हैं। भाई ये क्यों हो रहा है? Praise the Lord, hallelujah. अभी मैंने वीबीएस की क्लासेस के लिए 22 तारीख का अनाउंस किया है, तो आपने मुझ पर विश्वास किया कि पास्टर ने करा है तो मेरे बच्चों के लिए कुछ अच्छा ही होगा। आप तो वीबीएस के बारे में नहीं जानते ना, तभी तो आपने एक्सेप्ट किया कि नहीं मेरे बच्चे आएंगे। Hallelujah, praise the Lord. तभी तो आप आशीष पाएंगे। अगर आप संदेह करेंगे पास्टर ने क्या किया यार, इससे क्या फायदा हो रहा है, 3 दिन मैं यहाँ पर आऊंगी, आने जाने का मेरा पैसा खर्च होगा, बच्चों को लाएंगे यहाँ पर, सुबह जल्दी उठना पड़ेगा, सुबह जल्दी खाना बनाना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा। आप अगर ये सब सोचेंगे तो आप उस आशीष को खो देंगे। क्या पता परमेश्वर आपसे किस तरीके से बात करना चाहता है, आप नहीं जानते। कभी-कभी क्या होता है, हम क्लास में आते हैं, क्लास में सुनने वाले आशीष पा लेते हैं, जो क्लास में बैठा हुआ वो आशीष नहीं पा रहा है। आप कर क्या रहे हैं, आप कैसे ले रहे हैं? Praise the Lord. Deuteronomy 6 का देखिए, ड्यूटेरोनॉमी 6, 6 और 7 पढ़िए, उसके बाद 10 पढ़िए, जल्दी से पढ़िए।
और ये आज्ञाएं
देखिए परमेश्वर की प्रॉमिस देखिए, वो क्या चाहता है। हेलो, ध्यान से समझिए, परमेश्वर आपकी आंखें खुल जाएंगी, क्या वो आपको देना चाहता है। ड्यूटेरोनॉमी 6,
और ये आज्ञाएं जो मैं आज तुझको सुनाता हूँ वे तेरे मन में बनी रहे, और तू इन्हें अपने बाल बच्चों को समझाकर सिखाया करना, और घर में बैठ, मार्ग पर चलते, लेटते, उठते इनकी चर्चा किया करना।
हाँ। हाँ, हाँ, आमीन। परमेश्वर की आज्ञाओं को आप जब लेटते उठते उससे लिपटे रहेंगे, तब उसका आशीष आपके जीवन में काम करेगा। आमीन। वो क्या कह रहा है कि मेरी आज्ञाओं को लेटते उठते, आमीन। लिपटे रहिए, हमें उससे लिपट जाना है। आगे बढ़िए बेटा, दसवां।
जब तेरा परमेश्वर यहोवा तुझे उस देश में पहुंचाए जिसके विषय में उसने अब्राहम, इसहाक और याकूब नामक तेरे पूर्वजों से तुझे देने की शपथ खाई, और जब वो तुझे तुझको बड़े बड़े और अच्छे नगर जो तूने नहीं बनाए और अच्छे अच्छे पदार्थों से भरे हुए घर को जो तूने नहीं भरे और खुदे हुए कुएँ जो तूने नहीं खोदे और दाख की बारियाँ और जैतून के वृक्ष जो तूने नहीं लगाए, ये सब वस्तुएँ जब वो दे और तू खाए तृप्त हो।
आमीन।
खाके।
क्या कहता है प्रभु का वादा क्या है? जब तू मेरे वचन में लिपटा रहेगा, जब तू मेरी आज्ञाओं पे लिपटा रहेगा, तो मैं तुझे वो मकान दूंगा जिसे तूने नहीं बनाया है। मैं तुझे वो भंडार दूंगा जो तूने नहीं भरा है। मैं वो दाखरस दूंगा जो तूने नहीं लगाया है। मैं तुझे वो कुआं दूंगा जो तूने नहीं खोदा है। हालेलुया, आमीन। जो आपने नहीं बनाया, जिसके लिए आपने मेहनत नहीं की है, परमेश्वर वो आशीष आपको देगा। बस आपको उसमें से लिपटे रहना है, उसके वचन के संग लिपटे रहिए। लिपटने का मतलब पता क्या है? उस वचन के अनुसार काम करिए, वो जो वचन कहता है। हालेलुया। उस वचन के अनुसार काम करिए, वचन जो कहता है उसके अनुसार काम करिए। जरा सा एक परसेंट भी इधर नहीं उधर नहीं। हालेलुया। जब हम उस वचन को लिपटे रहेंगे, जब हम उस वचन को लिपटा लेंगे, Bible क्या कहती है नया नियम में कि जब आपने बपतिस्मा लिया तो आपने यीशु को पहन लिया। जैसे आप बपतिस्मा लेते हैं, क्या मकसद है बपतिस्मे का? ताकि आप यीशु को पहन लें। अगर यीशु मसीह ने आपको, अगर आपने यीशु मसीह को पहन लिया तो आपका कोई अस्तित्व रह गया उसमें? आप चाहते हैं कि आप दिखें या यीशु दिखे आप में से? Praise the Lord. तो हम क्यों चाहते हैं कि हम दिखें? जब आप चाहेंगे मैं दिखूं, तभी आप डिक्लाइन हो जाएंगे, नीचे की तरफ जाएंगे। जिस दिन आप चाहेंगे कि मैं दिखूं, मैं, मैं अपने अंदर मत आने दीजिए। सच कह रहा हूं मेरी बहन, मेरे भाई, मैं कुछ हूं। परमेश्वर को मैं से सख्त नफरत है। मैं को नहीं आने दीजिए अपने अंदर। इसलिए एलिया को करीत नाले में भेज दिया परमेश्वर ने।
कि तेरे अंदर मैं नहीं आए, क्योंकि बारिश नहीं होगी, वो जानता था। साढ़े तीन साल तक इसमें मैं नहीं आना चाहिए, क्योंकि ये मेरा भक्त, ये मेरा भविष्यवक्ता, ये मेरा नबी है। इसीलिए एलिया को उठा लिया परमेश्वर ने, और एलिया आने वाला है। Hallelujah, praise the Lord. एलिया भी आने वाला है, सॉरी एलिया नहीं आने वाला, यीशु मसीह आने वाला है, उसके बाद एलिया आने वाला है। Hallelujah, praise the Lord. तो जब तक आप उससे लिपटे नहीं रहेंगे, आपका काम क्या है? वचन के संग लिपटे रहना। जो वचन कहता है उसमें आपको अपने आप को मारना पड़ेगा, अपने आप को मारना पड़ेगा, अपने आप को रोज नया करना पड़ेगा, रोज नया करना पड़ेगा। Hallelujah, praise the Lord. होता क्या है, बपतिस्मे के समय में हमने यीशु मसीह को पहन लिया, अब हम उसी उसी पहने हुए ड्रेस को, उसी चीज को हम लिए चल रहे हैं। हालेलुया। Bible क्या कहती है? हमें रोज नया करना है, हमें रोज नया अभिषेक चाहिए, हमें रोज नई शक्ति चाहिए, हमें रोज नई कृपा चाहिए। इसलिए हमें रोज अनुग्रह के सिंहासन के सामने जाना है और घुटने टेकना है कि मैं खाली हूं, मुझे भर दे। उसे रोज कहना है कि मैं खाली हूं, मुझे भर दे, मुझे तेरी जरूरत है, मैं तेरे बिना कुछ भी नहीं हूं। जब आप नहीं कहेंगे, देखिए आपकी ताकत कौन है? यीशु। आप समझ रहे हैं कि आप संडे को आए थे, आपने प्रार्थना की, आपने वचन सुना और आपकी ताकत आपके साथ है। लेकिन आप जब घर जाते हैं, आप जब बने नहीं रहते, आपकी दीनता को खत्म कर देते हैं। संसार को आप देखते हैं, संसार की बनी हुई चीजों को आप देखते हैं, वो सारी चीजें आप पर प्रभाव डालती हैं और आपकी दीनता चली जाती है, आपकी नम्रता चली जाती है। यानी कि आप दाखलता से दाखलता से आप हट जाते हैं। जब आप दूर हो जाते हैं तो आपका फल भी दूर हो जाता है। हेलो, जब आप दूर हो जाते हैं तो आपका फल भी दूर हो जाता है। इसलिए आपको क्या करना है, उस वो अगर आप चाहते हैं कि आपका फल बना रहे, आमीन, बने रहिए। पंद्रह का सात पढ़िए, यूहन्ना पंद्रह का सात।
यदि तुम मुझ में बने रहो और मेरा वचन तुम में बना रहे तो जो चाहो मांगो और वो तुम्हारे लिए हो जाएगा।
हालेलुया।
हालेलुया।
यदि तू मुझ में बना रहे और मेरे वचन तुझ में बने रहे, प्रेज द लॉर्ड, यानी कि मैं लिपटा रहूं तो जो कुछ मांगोगे वो तुम्हारे लिए हो जाएगा। हालेलुया। लेकिन इस वचन का पहला शब्द क्या है? यदि।
आमीन। यदि, क्योंकि परमेश्वर आपके मन को जानता है, वो जानता है कि कभी भी आप भटक जाएंगे। आप जो चीज ले रहे हैं, जब तक आप उसकी कीमत को नहीं समझेंगे, जब तक आप कलीसिया की कीमत को नहीं समझेंगे, आज के वचन को समझेंगे नहीं, अपने बपतिस्मे की कीमत को नहीं समझेंगे, उसके उद्धार की कीमत को नहीं समझेंगे, कलीसिया को, अपने आ, आ, क्या, क्रूस को नहीं समझेंगे, क्रूस की कीमत को नहीं समझेंगे। यहूदा इस्करियोती जो कि परमेश्वर का चेला था, हालेलुया, जब वो यीशु का चेला था, उसका पास्टर कौन था? यीशु मसीह। ऐसा शिक्षक, यहूदा का शिक्षक कौन था? यीशु मसीह। ना वो यीशु मसीह के पास रहा, और जब उसने तीस चांदी के सिक्के लिए, और जैसे वो चांदी के सिक्के आए तो उसने उसकी अहमियत को भी नहीं समझा, वो भी फेंक दिया। आमीन। यही होता है मेरे भाई, अगर आप यीशु के नहीं बन पाएंगे ना, आप संसार में कोई भी बड़ा आशीष नहीं प्राप्त कर सकते। आप कीमत ही नहीं समझेंगे। अगर आपने यीशु की कीमत को नहीं समझा है तो आप संसार में किसी भी कीमत को नहीं समझ पाएंगे, नहीं समझ पाएंगे। आप हो सकता है बहुत पैसे कमा लें, लेकिन आज नहीं तो कल वो पैसा ही आपको डुबो देगा, क्योंकि आप उस कीमत को समझ ही नहीं रहे। यहूदा इस्करियोती ने ना यीशु की कीमत को समझा, नहीं समझा कि कौन है वो, मैं किसको पकड़वा रहा हूं, मैं किसके लिए तीस दिनार ले रहा हूं, तीस चांदी के सिक्के। आमीन। ये आपको अपने से सवाल करना होगा कि मैं किसके लिए आ रहा हूं, मैंने यीशु को जीवन क्यों दिया है, क्या मैं उस तरीके से जीवन जी रहा हूं? अगर आपकी शादी हो जाती है और शादी के बाद भी आप कुंवारेपन का जीवन जिएंगे तो क्या आप अपने ससुराल में रह पाएंगे? नहीं रह पाएंगे। आप अपने पति के प्यार को पा पाएंगे? नहीं पा पाएंगे ना। इसलिए अगर आपने यीशु को जीवन दिया है तो आपको अपने जीवन में यीशु का साथ चाहिए। यीशु के अनुसार आप जिएंगे तो आप यीशु का प्यार और पाते रहेंगे। सिंपल सी बात है। यीशु का प्यार आपको कब मिलेगा? जब आप उस प्यार की कीमत को समझेंगे। जिस दिन आप उस बलिदान को समझेंगे कि यीशु मसीह ने बलिदान क्यों दिया है, बलिदान का मतलब क्या है, लहू बहाने का मतलब क्या है। देखिए, यीशु का बलिदान बिना लहू के अधूरा है। बिना लहू के, बिना लहू के बलिदान की कीमत नहीं है। क्या आपके बलिदान में लहू है? क्या आप जब बलिदान करते हैं लहू है?
पेन है? जब आप किसी के लिए बलिदान करते हैं, जब आप परमेश्वर के लिए कोई बलिदान करते हैं, क्या आप लहू बहाते हैं? क्या आप में दर्द होता है? Hallelujah, praise the Lord. क्या आपसे किसी ने मांगा और आपने अपनी बढ़ती में से उसको दे दिया, उसमें से पेन नहीं हुआ? मैं पीजी अंकल का वचन सुन रहा था, बता रहे थे वो 64 की बात है कि 64 में उनके दो बच्चे थे और दो बच्चे उनके स्कूल में जाते थे और उस रिक्शे का किराया दो बच्चों का सौ रुपये था और वो देते थे बच्चों को कि उनके बच्चे स्कूल में जाते थे और सेविकाई करते थे पठानकोट में। वहाँ एक उनका दोस्त था जानने वाला, वो दो अनाथ बच्चों को उनके पास लेकर आया। दो अनाथ बच्चों को कि अनाथ बच्चे हैं, इनको स्कूल में एडमिशन कराना है और सौ रुपये लगेंगे, सौ रुपये की इनकी फीस है, इनको स्कूल में एडमिशन। उस समय की बात कर रहा हूँ 64 की। किसी की लाइफ बनेगी, ये बच्चे पढ़ पाएंगे। तो पीजी अंकल बताते हैं कि हमारे पास कुछ था ही नहीं, हमारे पास सिर्फ बच्चों को फीस देने के, हम बच्चों को तो फीस दे रहे थे, उनका स्कूल में भेजने के लिए रिक्शे से हम भेजते थे और सौ रुपये देते थे दोनों बच्चों के। नहीं था, क्या किया, उन बच्चों का रिक्शा जो था उन्होंने हटा दिया। आज से इन बच्चों को मैं छोड़ने जाऊंगा और उसमें जो सौ रुपये बचेंगे वो उन बच्चों को दूंगा। ये हेल्प कैसे हुई? बलिदान के साथ। कंगाल विधवा का याद है? Praise the Lord. वो अपने निर्धनता में से उसने ब्लेसिंग की है, अपनी कुछ नहीं में से उसने कुछ दिया है। बहुतायत से में से आप देंगे उसकी कोई वैल्यू नहीं है। आपके देने में बलिदान है, आपके बलिदान में लहू है। Praise the Lord. आपके बलिदान में लहू होना चाहिए, तब आप अपने जीवन में अभिषेक का अनुभव करेंगे, तब आप अभिषेक का महसूस, तब आप देखेंगे परमेश्वर का काम। यूं ही बलिदान करना कोई बड़ी बात नहीं है, किसी को खाना खिलाना नहीं है, अपनी भूख को सामने वाले को देना, यह है बलिदान। Hallelujah, praise the Lord. परमेश्वर आपके बलिदान में लहू देखना चाहता है। हालेलुया।
Praise the Lord, hallelujah. परमेश्वर आपके स्वभाव को बढ़ाना चाहता है कि आपका स्वभाव परमेश्वर के निमित्त हो जाए। हालेलुया। इसलिए पूरी ईमानदारी के संग, इसलिए इब्रानियों तीन, तीन का तेरह पढ़िए। अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में प्रभु काम करे तो लोगों को प्रोत्साहित करिए, प्रोत्साहित करिए। तीन का तेरह पढ़िए, जल्दी पढ़िए।
वरन जिस दिन तक आज, आज का दिन कहा जाता है, हर दिन एक दूसरे को समझाते रहो, ऐसा न हो कि तुम में से कोई जन पाप के छल में आकर कठोर हो जाए।
हाँ, हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। प्रोत्साहित करो, एक दूसरे को प्रोत्साहित करो, उसको बताओ कि यीशु मसीह का प्रेम क्या है। आपको परमेश्वर का प्रेम मिल गया, इसलिए घर में नहीं बैठना है, निकलना है। आपके पड़ोसी को बताना है कि प्रभु का प्रेम क्या है। आप जब परमेश्वर के प्रेम के बारे में किसी को बताएंगे तो वो प्रेम डबल होगा, वो प्रेम काम करेगा, वो प्रेम काम करेगा। प्रेम क्या है? एक बीज है, फल है एक। पवित्र आत्मा नौ फल लेकर आपके अंदर है, उसमें से एक फल कौन है? प्रेम। हालेलुया। आपके जीवन में फसल कब आएगी? हालेलुया। कब आएगी आपके जीवन में फसल? जब उस प्रेम का फल आप किसी के जीवन में लगाएंगे। जब प्रेम का फल आप किसी के जीवन में लगाएंगे, फसल आएगी, और उसका प्रतिफल कौन प्राप्त करेगा? आप। आमीन। प्रेम की फसल, प्रेम का फल लगाइए और दीनता और नम्रता के संग, दाखलता के संग बने रहिए। अपना स्वभाव मत खोइए। आज हमारा स्वभाव अच्छा है, हमारा मूड अच्छा है तो हम दीन हैं। आज हमारा मूड अच्छा नहीं है तो हम उग्र हो गए हैं, हमें घमंड आ गया। नहीं मेरी बहन, परमेश्वर को पसंद नहीं है और ये आपके लिए अच्छा नहीं है। अगर आपने अपना स्वभाव बना के नहीं रखा तो आप फलवंत नहीं होंगे, आप फलों को प्राप्त नहीं करेंगे। क्योंकि वचन कहता है कि दाखलता हूं तुम डालियां, जो मुझ में बना रहेगा वो फल प्राप्त करेगा। जब तक आप उसमें बने रहेंगे तो आप आशीष प्राप्त करेंगे। हालेलुया।
Praise the Lord. आज का वचन हमने ग्रहण किया। हालेलुया। बने रहना आपका काम है। प्रभु ने आपको चुन लिया है, बनना आपको है, बने रहना आपको है। हालेलुया। कोई भी आजमाइश आएगी, कभी भी गुस्सा आएगा, कोई भी शैतान आपको भटकाने की, आपको उकसाने की कोशिश करेगा, लेकिन हमें अपने स्वभाव को नहीं भूलना है। Hallelujah, praise the Lord. तो ये जितने माँ बाप हैं वो प्लीज अपना वीबीएस के लिए नेहा को नाम लिखा दें प्लीज। हालेलुया, ताकि आपको और अपने अपने फोन नंबर, इनके नंबर ले लेना, सबके नंबर। Praise the Lord. हम सब खुश हैं, आनंदित हैं। बोलिए एक साथ, यीशु मसीह की, यीशु मसीह की, यीशु मसीह की। प्रभु आपको बहुत आशीष दे, आशीष दे। God bless you, God bless you. Hallelujah.